So welcome to your own channel MEDICOSWAMI. आज हम लेकर के आए हैं फिर एक नई अपडेट के साथ MPMSU की। बने रहिए आप हमारे साथ और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जबलपुर में हजारों नर्सिंग छात्रों ने मेडिकल यूनिवर्सिटी को घेरा, हंगामा एमपी न्यूज़। मध्य प्रदेश के जबलपुर में कई जिलों से एकत्र हुए नर्सिंग छात्र ने मेडिकल यूनिवर्सिटी का घेराव कर जमकर हंगामा किया। छात्रों का कहना है कि मान्यता देने के बाद यूनिवर्सिटी ने प्रदेश के कई जिलों के नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता रद्द कर दी। ऐसे में हजारों छात्रों के भविष्य पर संकट के बादल मंडराने लगे। मध्य प्रदेश मेडिकल यूनिवर्सिटी का घेराव कर मांग की गई है कि सरकार और मेडिकल प्रबंधक छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए उनकी मदद करें। MPMSU ने परीक्षा से पहले 100 कॉलेजों की मान्यता रद्द कर दी। नर्सिंग कॉलेज छात्र संगठन के अध्यक्ष मिलन कुमार ने बताया कि मेडिकल यूनिवर्सिटी ने अकस्मात प्रदेश भर में करीब 100 से अधिक नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता रद्द कर दी। ऐसे में अब हजारों छात्रों का भविष्य खतरे में आ गया है। नर्सिंग छात्र नेता ने बताया है कि 20-20 बैच के कई छात्रों के 2 साल की पढ़ाई अब पूरी हो चुकी है और कुछ ही दिन में छात्रों की परीक्षा भी होनी है, पर अचानक ही मेडिकल विश्वविद्यालय प्रबंधक ने तुगलकी फरमान जारी कर सैकड़ों कॉलेजों की मान्यता रद्द कर दी। छात्रों का कहना है कि यूनिवर्सिटी के द्वारा मान्यता देने के बाद अचानक ही रद्द कर दी गई। मध्य प्रदेश नर्सिंग छात्र संगठन की अध्यक्ष मिलन सिंह ने मेडिकल कार्य परिषद के सदस्य सुनील राठौड़, जो कि नर्सिंग कॉलेज के संचालक भी हैं, उन पर संगीन आरोप लगाते हुए कहा है कि उन्होंने मेडिकल कॉलेजों को दलाली का अड्डा बना रखा है। सुनील राठौड़ पर आरोप लगा है कि वह कार्य परिषद के सदस्य होने के कारण प्रदेश के कई नर्सिंग कॉलेजों को ब्लैकमेल कर मान्यता के लिए उनसे रुपया की डिमांड कर रहे हैं। जो जो नर्सिंग कॉलेज कार्य परिषद के सदस्य सुनील राठौड़ की डिमांड पूरी नहीं करता है तो उनका मीटिंग में विरोध किया जाता है। प्रदेश प्रदर्शन कर रहे छात्रों का कहना है कि जब तक उनकी मांगों पर विचार नहीं किया जाता तब तक उन्हें यह आंदोलन जारी रहेगा। नर्सिंग छात्रों का कहना है कि हमारे सभी कॉलेजों को मध्य प्रदेश शासन मेडिकल काउंसिल ने निरीक्षण के बाद मान्यता दी थी और इनको अधिकार भी दिया था। नर्सिंग छात्रों ने राज्य सरकार, कुलपति, कुल सचिव से मांग की है कि छात्रों पर अत्याचार ना करें, क्योंकि इन्होंने कोरोना संक्रमण के दौरान अपनी जान पर खेलकर सेवाएँ दी हैं। शासन के पास नर्सिंग स्टाफ की बेहद कमी थी। ऐसे में नर्सिंग के छात्रों से सरकार के द्वारा गवर्नमेंट अस्पतालों में काम भी कराया गया है। मेडिकल यूनिवर्सिटी का घेराव कर छात्रों ने मांग की है कि कि हमारी समस्याओं का समाधान करने का निर्णय लें। हजारों छात्रों को मेडिकल यूनिवर्सिटी में देख कुलपति डॉक्टर अशोक खंडेलवाल भी मौके पर पहुँचे और प्रदर्शन कर रहे छात्रों से मुलाकात की। कुलपति का कहना है कि अभी इस विषय में कुछ नहीं कहा जा सकता, पहले कार्य परिषद समिति की बैठक होगी और बैठक के बाद ही छात्रों के हित को देखते हुए निर्णय लिया जाएगा। मेडिकल यूनिवर्सिटी के कुलपति का कहना है कि हाई कोर्ट के निर्देश पर ही कई कॉलेजों की मान्यता रद्द की गई है, जो कि हाई कोर्ट के निर्णय के अभी अधीन है। तो हाँ, ये सारा मामला है कॉलेज की मान्यता का। और मैं आपको बताना चाहूँगा, ये तो ठीक है ठीक है, कई सारे B H M S B M S के भी ऐसे कॉलेज है जो फर्जी तरीके से चल रहे हैं, जिनके सत्रह से बाईस के बीच में कई बार जिनकी मान्यता रद्द हो गई है। बाकी वो ना जाने कैसे, मैं नहीं कहता रिश्वत दे करके या शायद हाँ दे करके, बट क्या पता कैसे मान्यता ले आते हैं। और वो कॉलेजों में ना तो स्टाफ है, ना वहाँ पढ़ाई होती है, एक मोटा फीस भी वसूला जाता है, फाइन्स वगैरह के नाम पर बहुत सारा पैसा लिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें भी होती है जो कि बहुत ही गलत है। तो गवर्नमेंट को ऑफ कोर्स इन सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेडिकल जो सेवाएँ हैं वह देश की रीढ़ की हड्डी है। उस जब देश स्वस्थ रहेगा तभी तो देश आगे बढ़ेगा, तभी तो देश तरक्की करेगा। सो ये थी आज की update. So thank you so much for watching the video.